धनबाद बार एसोसिएशन इन दिनों काफ़ी चर्चा में है। बार एसोसिएशन का चुनाव हुए महज दो महीने ही हुए हैं। इस दो महीने में चुनाव में जीतकर आए पदाधिकारियों का इस्तीफा देने का सिलसिला लगातार जारी है। अब तक कुल सात पदाधिकारी अपने पद से इस्तीफा दे चुके हैं। इस्तीफा दे चुके पदाधिकारी ने संगठन के अध्यक्ष और सचिव के ऊपर तानाशाही रूप से काम करने का आरोप लगाया है। यही नहीं, विकास कार्यों में भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने की बात इस्तीफा दे चुके पदाधिकारी कर रहे हैं।
जो ये जो कमेटी आई है तो जो ऊपर के जो पदाधिकारीगण हैं वो काफ़ी मनमाना रवैया अपना रहे हैं, तानाशाही कर रहे हैं और हम लोगों की किसी बात को सुनने के लिए तैयार नहीं है। तो हम लोगों ने जो ये कदम उठाया वो काफ़ी भारी मन से उठाया कि अब कोई रास्ता हम लोगों के पास बचा नहीं था। जो ऊपर के पदाधिकारी अध्यक्ष और महासचिव मुख्य रूप से कुल नौ लोगों ने इस्तीफा दिया है।
दे दिया। और टोटल कितने पदाधिकारी?
टोटल सोलह होते हैं।
तो नौ। तो ये तो अल्पमत में आ
हाँ, अल्पमत में आ गई कमेटी, पूरी तरह से अल्पमत में आ गई है।
वहीं बार एसोसिएशन के अध्यक्ष अमरेंद्र सहाय ने कहा कि इस्तीफा की जानकारी उसे नहीं है। अन्य पदाधिकारियों द्वारा लगाए गए आरोपों को अध्यक्ष ने निराधार बताया है।
ऐसा कोई अधिकृत जानकारी हमारे कार्यालय को नहीं है, मतलब एसोसिएशन के कार्यालय में नहीं। और अगर कहीं से कुछ इस तरीके का शिकायत है तो हमारा घर का परिवार का है, परिवार में सुलझ लेंगे।
वहीं बार एसोसिएशन में पदाधिकारी के इस्तीफे को लेकर अन्य वकीलों ने सराहना की है। वकीलों का कहना है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए यह काफी शुभ संकेत है।
आगे भविष्य के लिए अच्छा है, ऐसा होना चाहिए। ये पहली बार हुआ है, मगर ये विरोध है जो पता नहीं कब से अंदर ही अंदर सबको खाए जा रहा है। और विरोध इस बात का है कि कहीं न कहीं जहाँ पैसा होता है, लोगों की स्वार्थ होती है, आपस में वो भिड़ जाते हैं।
इस पर विकास को लेकर काफ़ी असर पड़ रहा है। सारा काम जहाँ का तहाँ रुका हुआ है। जो काम सही रूप से होना चाहिए और जितना गति से होना चाहिए उस नहीं हो पा रहा।
चुनाव जीतकर कुछ अच्छा करने की चाहत रखने वाले पदाधिकारी अब इस्तीफा देकर अपने अन्य वकीलों के उम्मीदों पर खरा उतरने की कोशिश सफल होती है या नहीं, यह आने वाला समय ही बता सकेगा। नरेंद्र निषाद, ईटीवी भारत, धनबाद।